Hello and welcome back KISHOR ENGLISH TEACHING CENTRE Triveniganj Supaul. आज हम लोग इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर जो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया है, इस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव करेंगे। सबसे पहले मैं महात्मा गांधी जी के द्वारा जो लिखा हुआ इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर है उसका मैं आपको सारांश बता दूँ। सबसे पहले गांधी जी के बारे में आप पढ़िए। गांधी जी यानी महात्मा गांधी का जन्म अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ और उनका देहांत 1948 ईस्वी को हो गया। अब देखिए, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर के बारे में जब भी आपको बोला जाएगा किनके द्वारा लिखा गया है तो गांधी जी आंसर होगा। और गांधी जी जो है स्पिरिचुअल लीडर अधिक थे पॉलिटिकल लीडर के बनिस्पत, यानी Gandhi ji was more a spiritual leader than a politician. इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा। और जो है गांधी जी को फादर ऑफ द नेशन और बापू के नाम से भी जाना जाता है। और और ऐसा भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कि Gandhi ji dominated Indian politics, यानी भारतीय राजनीति पर गांधी जी छाए रहे टिल 1915 टू 1948, 1915 ईस्वी से 1948 ईस्वी तक। गांधी जी ने माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ नाम ट्रूथ नाम की एक किताब लिखी है जो उनका ऑटोबायोग्राफी है, यानी सच के साथ मेरा प्रयोग। और देखिए यंग इंडिया के लिए गांधी जी ढेर सारी आर्टिकल्स लिखे हैं। तो चलिए 1917 ईस्वी में गांधी जी चंपारण भी गए। अब यानी पश्चिमी सभ्यता को, इंग्लैंड अमेरिका इत्यादि की सभ्यता को वेस्टर्न कल्चर कहा जाता है, और हमारा जो पूर्वी मतलब देश है, भारत है, इसको ईस्टर्न कल्चर कहा जाता है। पश्चिम देश के पश्चिमी देश के लोग जो है मटेरियलिज्म यानी भौतिकवादी चीजों पर अपना जीवन यापन करते हैं, जबकि हम लोग यानी भारतवासी स्पिरिचुअलिज्म में विश्वास करते हैं, एथिक में विश्वास करते हैं। गांधी जी ने यह भी देखा कि शहर के लोग जो हैं शहर में दलाल होते हैं, शहर के लोग जो हैं वो <clears throat> वहाँ प्रोस्टिट्यूशन होता है। गांधी जी इसीलिए कहते हैं कि हमारे पूर्वज जो हैं वो स्मॉल विलेजेज से खुश रहते थे, और हम लोग यानी भारत के लोग जो हैं अधिकतर गांधी जी के समय तक, यानी जिस समय तक वो लिखे थे उस समय तक की बात कहते हैं कि अधिकतर कानून वगैरह का सहायता नहीं लेते थे, कोर्ट कचहरी नहीं जाते थे, बल्कि ट्रू होम रूल के तहत घर पर ही फैसला कर लिया करते थे किसी भी मामले का। अब देखिए गांधी जी इस चैप्टर के माध्यम से कहते हैं कि plain living and high thinking जो वेस्टर्न फिलोसफर ने कहा है, पश्चिमी देश के फिलोसफर ने कहा है, वह हमारा हमारा जो है वह बेस होना चाहिए। भारत के लोगों का जीवन जो है आधारित है plain living and high thinking पर। और इस चैप्टर में आपको ये भी याद कर रखना है कि इजिप्ट के शासक को फारो कहा जाता था। फारो कहाँ के शासक? तो इटली के शासक को। उसके बाद देखिए यहाँ इट, इटली में ही एटिक सिविलाइजेशन थी, बहुत बड़ी एटिक सिविलाइजेशन थी। अब गांधी जी कहते हैं कि वेस्टर्न कल्चर यानी पश्चिमी देश के लोग जो हैं वह खुद जीवन जीने का तरीका का कॉपी करता है रोम और ग्रीक के लोगों से, और यदि हम लोग उसका कॉपी करें, पश्चिमी देश का कॉपी करें, तो वह हमारे लिए रियून का कारण होगा, बर्बादी का कारण होगा। अब चलिए इस चैप्टर को अपना सब इस प्रकार से अब पढ़ते हैं, यानी एक एक ऑब्जेक्टिव आप हल करते चलिए। गांधी जी कहते हैं Indian civilization and culture is written by, तो किनके द्वारा लिखा गया? Mahatma Gandhi. He was more a spiritual leader, मैंने अभी बताया, यानी गांधी जी स्पिरिचुअल लीडर, आध्यात्मिक नेता अधिक थे, देन अ पॉलिटिशियन, राजनीतिक से अधिक गांधी जी आध्यात्मिक नेता थे। Which civilization is not beaten in the world, beaten means हराया जाना, यहाँ वह कौन सी सभ्यता संसार में कहीं भी हराया नहीं, किस सभ्यता को हराया नहीं जा सकता है, तो इंडियन सिविलाइजेशन को होगा। Who imagined that, किसने इमेजिन्ड मीन्स कल्पना करना, that they will avoid the mistakes of Greek and Rome, कौन कल्पना करता है कि ग्रीक और रोम ने जो गलती की है उससे हम बच जाएँगे। तो यूरोप के लोग, यूरोप के लोग वेस्टर्न के, यूरोप के लोग जो है वास्तव में ग्रीक और रोम के लोगों से के सभ्यता को कॉपी करते हैं, लेकिन वह मानते हैं, उनका मानना है कि उन्होंने यानी यूरोप के लोगों ने जैसा गलती किया है उसके गलती से हम लोग बच जाएँगे। अब देखिए India's glory is that, Bharat की भव्यता इसी में है कि यह रिमेन्स इमूवेबल होता है, मूवेबल मीन्स बदलने लायक, इमूवेबल है, इसका सभ्यता, भारत की सभ्यता जो नहीं बदलती है। Our ancestors enjoy true home rule, अभी मैंने बताया कि हमारे पूर्वज जो है वो ट्रू होम रूल का आनंद लेते थे, यानी भारत में ही अपने घर में ही के नियम कानून से बंधे हुए होते थे। Pharaohs were rulers of ancient, the ancient Greek के, एंशिएंट इजिप्ट के शासक को, एंशिएंट इजिप्ट के शासक को फारो कहा जाता था। यानी फारो कहाँ के शासक को, तो एंशिएंट इजिप्ट के शासक को फारो कहा जाता था। Dot dot were rulers of Egypt, Egypt के शासक को क्या कहा जाता है? सेम क्वेश्चन, तो फारोज आप दीजिएगा। Gibbon is associated with, Gibbon कहाँ की सभ्यता थी? तो इटली के सभ्यता को गिब्बोन कहा जाता था, है, कहा जाता है, इसको भी याद रखिएगा। गिब्बोन की सब, इटली की जो सभ्यता गिब्बोन थी, जैसे भारत में हड़प्पा सभ्यता थी, उसी प्रकार से इटली की गिब्बोन सभ्यता भी बहुत नामी सभ्यता थी, जिसका अस्तित्व अब नहीं बचा। Civilization is the state of development of a civilization किसके डेवलपमेंट का आधार है, किनके विकास का कारण होगा? तो पीपल देंगे व्यक्ति के। Our forefathers forefathers means होता पूर्वज, हमारे पूर्वज did not invent machinery Gandhi ji कहते हैं हमारे पूर्वजों ने मशीन का आविष्कार नहीं किया बिकॉज़ क्योंकि हम जानते हैं, गांधी जी इस चैप्टर के माध्यम से कर, कहते हैं कि हमारे पूर्वजों ने इसीलिए मशीन का आविष्कार नहीं किया क्योंकि वे लोग जानते थे कि हम लोग को यह क्या करेगा, मैं लेजी बना देगा, आलसी बना देगा, हम लोग को स्लेब बना लेगा, मशीन गुलाम बना लेगा। तो ऑप्शन के हिसाब से यदि आप सभी ऑप्शन को देखिएगा तो बी नंबर का सही होता है। These would have made us lazy, यानी इस प्रकार के मशीन जो है वह हमें आलसी बना देगा। The world famous Attic civilization is, Attic civilization कहाँ की थी? तो कहाँ के सभ्यता को, ग्रीक के सभ्यता को एटिक सिविलाइजेशन कहा जाता था। एटिक सिविलाइजेशन जो वर्ल्ड फेमस था, जो संसार की प्रसिद्ध सभ्यता थी, वह कहाँ की थी? तो ग्रीक की थी। ग्रीक की सभ्यता को एटिक सिविलाइजेशन कहा जाता था। अब चलिए अगला ऑब्जेक्टिव का था plain living and high thinking. Plain living and high thinking mean सदा जीवन उच्च विचार is the motto of a, कहाँ के लोगों का, कहाँ के, किस फिलोसफर का कहना था यह? तो वेस्टर्न फिलोसफर, पश्चिमी सभ्यता के ही किसी दार्शनिक ने ऐसा दिया था, सिद्धांत दिया था, लेकिन उसको फॉलो हम लोग करते हैं भारत के लोग। The values are values of Indian civilization are glittering even, यानी भारत सभ्यता की जो वैल्यू है, भारत सभ्यता की जो मूल्य है, भारत सभ्यता का जो वह कहिए कि चकाचौंध है, खासियत है, वह अभी तक है। Sacrifice is the sole aim of our our rishis, यानी सेक्रीफाइस जो त्याग जो है is the sole aim, sole aim of our rishis, यानी हमारे ऋषि मुनि जो हैं वह त्याग के भावना से चलते थे, इसीलिए sacrifice is the sole aim of our rishis. Sacrifice जो है, त्याग की भावना जो है हमारे ऋषि मुनियों का, का बहुत बड़ा गुण था। Dot dot is dead against, dead against means कौन विरोधी थे? ब्लाइंड इमिटेशन मीन्स हुआ कि नकल का ऑफ वेस्टर्न सिविलाइजेशन, पश्चिमी सभ्यता के नकल करने का कौन विरोधी था? तो गांधी जी थे। गांधी जी विरोध करते थे कि हमें dead against, dead against means वह कट्टर विरोधी थे। Blind imitation, blind imitation means हुआ कि आंख बंद करके नकल कर लेना, इमिटेशन मीन्स नकल कर लेना। यानी गांधी जी कहते थे हमें आंख मूंद कर, यानी बिना सोचे समझे पश्चिमी सभ्यता का नकल नहीं करना चाहिए। Dot dot viewed large cities, किसने देखा था बड़े शहरों को as snares and useless encumbrance, कि वहां पर चोर डकैत इत्यादि बसता है। तो our our एंसेस्टर्स होगा कि हमारे पूर्वजों ने देखा कि बड़े शहर जो भी हैं वहां पर चोर डकैत इत्यादि बसते हैं।
Dot dot were satisfied with small villages, कौन छोटे गाँव से खुश थे? तो our forefathers, our ancestors, हमारे पूर्वज छोटे छोटे गाँव से इसीलिए खुश रहते थे। The invention of dot dot proved a milestone in our development, हमारे विकास में मील का पत्थर कौन साबित हुआ? तो आग का खोज हमारे जीवन में मील का पत्थर साबित हुआ। The domestication, domestication of, domestication में पालना of dot dot started under the influence of religion, किस चीज का, आ, का डोमेस्टिकेशन पालना लोग शुरू किया धर्म के आधार पर, तो एनिमल होगा, यानी जिस धर्म के लोग जिस मवेशी का, जिस, जिस जानवर का पूजा करता था उसी को वह पालना शुरू किया। Dot dot led nomadic life, तो कौन होगा? मैन ही, यानी आदमी ही अच्छा जीवन के ये जी सकता, सुसंस्कृत जीवन जी सकता है। Dot dot prefers spiritualism to materialism, कौन स्पिरिचुअलिज्म को यानी आध्यात्मिकता को अधिक पसंद करते हैं मटेरियलिज्म से, भौतिकवादिता से? तो एम गांधी यानी महात्मा गांधी ही स्पिरिचुअलिज्म, क्योंकि वे स्पिरिचुअल लीडर ही थे, आध्यात्मिक नेता थे। मटेरियलिज्म मीन्स वह भौतिक सुख सुविधा को गांधी जी अधिक पसंद नहीं करते थे। Gandhi ji went to Champaran in, Gandhi ji Champaran कब गए? तो 1917 ईस्वी में गए गए। The people of Europe are inspired, Europe के लोग प्रभावित हैं by dot dot and Roman writers, तो ग्रीक और रोम के लोगों से प्रभावित हैं। इसीलिए गांधी जी कहते हैं ग्रीक और रोम के लोगों से तो नकल कर लिया है पश्चिमी देश का लोग, जब ग्रीक और रोम का खुद अस्तित्व नहीं बचा तो इसका क्या बचेगा। Wealth and luxury do not make a dot dot happy, wealth and luxury यानी सुख सुविधा वाला चीज जो है वो आदमी को नहीं बना सकता है। क्या नहीं बना सकता? तो हैप्पी, खुश नहीं रख सकता है। अब गांधी जी कहते हैं इंडियन ग्लोरी इज दैट, भारत की भव्यता इसी में है कि इज यह इमूवेबल रहे, यह स्थिर रहे, यह बदले नहीं, अपनी सभ्यता को चेंज नहीं करे। Dot dot is known as the father of the nation और बापू, कौन जाने जाते थे फादर ऑफ द नेशन यानी राष्ट्रपिता और बापू के नाम से? तो Mahatma Gandhi. Dot dot was a spiritual leader than a politician, कौन अधिकतर आध्यात्मिक नेता थे राजनीतिक से अधिक? तो महात्मा गांधी, ये भी होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपका कहता है my experiment with truth, my experiment with truth जो है वाज रिटन बाय, या किसके द्वारा लिखा गया था? तो महात्मा गांधी के द्वारा। The people of Europe, Europe के लोग लर्न देयर लेसन्स, पाठ सीखे हैं, जीने, जीवन जीने का तरीका सीखे हैं। From the writing of the man, कहाँ के लोगों से? ग्रीक और रोम के लोगों से। The mind is a restless, दिमाग क्या है? एक बेचैन, तो बर्ड है, पक्षी है। इसीलिए द मोर इट गेट्स, दिमाग को आप जितना अधिक दीजिएगा, द मोर इट वांट्स, उतना अधिक यह चाहेगा।
I am no hater, मैं विरोधी नहीं हूँ, ऑफ द किसका, तो वेस्ट। गांधी जी बोले हैं, महात्मा गांधी कहे हैं कि मैं ऐसी बात नहीं हूँ, मेरे साथ ऐसी बात नहीं है कि पश्चिमी सभ्यता का मैं विरोधी हूँ, वह अपने जगह पर ठीक है। थैंक्स.